एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल K2 fantasy sports में। India versus West Indies T twenty I series, India versus West Indies 5 T20, date 7 अगस्त 2022, टाइम रात के 8 बजे। मैच वेन्यू की बात करें तो Central Broward Regional Park Stadium, turf ground, Lauderhill, Florida, United State में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें, पिच बल्लेबाजी के लिए अद्भुत थी, जैसा कि हमने पिछले गेम में देखा था। गेंद बल्ले पर अच्छी तरह से आती है, इस मैच में भी यही उम्मीद है। वेदर रिपोर्ट की बात करें, रविवार के लिए मौसम थोड़ा और बादल छाए रहने की उम्मीद है। मैच में बारिश की 60% संभावना है। 6 अगस्त को यहाँ का तापमान 32 से 26 डिग्री सेल्सियस रहेगा। 24 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा चलेगी, जबकि आर्द्रता 65% रहेगी। फाइनल टीम की अपडेट आपको टेलीग्राम की चैनल पर मिलेगा। टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। वेन्यू स्कोरिंग स्टेट्स की बात करें तो टोटल मैच 13 खेला गया है। बैटिंग फर्स्ट वाले 10 मैच जीते हैं, बॉलिंग फर्स्ट वाले 2 मैच जीते हैं। फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर 160 है, सेकेंड इनिंग एवरेज स्कोर 124 है। हाईएस्ट टोटल 245 से 6 विकेट के नुकसान पर, जबकि लोएस्ट टोटल 81 है 10 विकेट के नुकसान पर। हाईएस्ट चेस्ट हुआ है अंठानवे छः विकेट के नुकसान पर, जबकि लोएस्ट डिफेंडेड है 120 7 विकेट के नुकसान पर। इंडिया क्रिकेट टीम इंजरी की बात करें तो अभी तक कोई चोट अपडेट नहीं है। West Indies cricket team injury की बात करें तो इसका भी अभी तक कोई चोट अपडेट नहीं है। विनर प्रेडिक्शन की बात करें तो इंडिया हाल के मैचों में अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं, वह मैच जीतने के लिए पसंदीदा है। India versus West Indies head to head की बात करें तो इंडिया अभी तक 16 मैच जीते हैं और जबकि वेस्ट इंडीज़ 7 मैच जीते हैं। इंडिया टीम की बात करें तो लगातार 2 विन करके आए, फिर लॉस, फिर विन और आखिरी में एक लॉस करके आए हैं। रोहित शर्मा टीम का कैप्टन है। फॉर्म की बात करें तो 16 बॉल पर 33 रन की पारी खेले थे, 5 बॉल पर 11 रन की पारी खेले, 1 बॉल पर 0 रन की पारी खेले थे, 44 बॉल पर 64 रन की पारी खेले और आखिरी में 17 बॉल पर 17 रन की पारी खेले थे। सूर्य कुमार यादव की बात करें तो 14 बॉल पर 24 रन की पारी खेले, 44 बॉल पर 76 रन की पारी खेले थे, 6 बॉल पर 11 रन की पारी खेले, फिर 16 बॉल पर 24 रन की पारी खेले थे और आखिरी में 6 बॉल पर 8 रन की पारी खेले थे। दीपक हुड्डा की बात करें तो 19 बॉल पर 21 रन की पारी खेले थे, 7 बॉल पर 10 रन नॉट आउट की पारी खेले, 36 बॉल पर 33 रन की पारी खेले थे, 32 बॉल पर 27 रन की पारी खेले और आखिरी में 17 बॉल पर 33 रन की पारी खेले थे। यह लगातार 2 मैच में विकेट लेस रहे थे।
यह लगातार दो मैच में विकेट लेस रहे थे और फिर एक विकेट निकाले और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। ऋषभ पंत की बात करें तो यह टीम का विकेट कीपर है जो 31 बॉल पर 44 रन की पारी खेले थे, 26 बॉल पर 33 रन नॉट आउट की पारी खेले, 12 बॉल पर 24 रन की पारी खेले थे, फिर 12 बॉल पर 14 रन की पारी खेले और आखिरी में 113 बॉल पर 125 रन नॉट आउट की पारी खेले थे। संजू सैमसन की बात करें तो यह विकेट कीपर है, तेईस बॉल पर 30 रन नॉट आउट की पारी खेले थे, सात बॉल पर छः रन की पारी खेले, इक्यावन बॉल पर चौवन रन की पारी खेले थे, अठारह बॉल पर बारह रन की पारी खेले और आखिरी में एक बॉल पर जीरो रन की पारी खेले थे। दिनेश कार्तिक की बात करें, नौ बॉल पर छः रन की पारी खेले थे, तेरह बॉल पर सात रन की पारी खेले, उन्नीस बॉल पर इकतालीस रन नॉट आउट की पारी खेले थे, सोलह बॉल पर इक्कीस रन की पारी खेले और आखिरी में सात बॉल पर छः रन की पारी खेले थे। अक्षर पटेल की बात करें, यह ऑलराउंडर है, आठ बॉल पर बीस रन नॉट आउट की पारी खेले थे, पैंतीस बॉल पर चौंसठ रन नॉट आउट की पारी खेले थे, इक्कीस बॉल पर इक्कीस रन की पारी खेले थे, फिर बारह बॉल पर सत्रह रन की पारी खेले और आखिरी में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। या पहला मैच में दो विकेट निकाले थे, फिर विकेट लेस रहे थे, फिर एक विकेट निकाले, फिर विकेट लेस रहे थे और आखिरी मैच में ये एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। भुवनेश्वर कुमार की बात करें तो पहला मैच में विकेट लेस रहे थे, फिर दो विकेट निकाले, फिर लगातार दो मैच में विकेट लेस रहे थे और आखिरी मैच में यह तीन विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। अर्शदीप सिंह की बात करें तो पहला मैच में तीन विकेट निकाले, फिर लगातार दो मैच में एक एक विकेट निकाले थे, फिर आखिरी लगातार दो मैच में दो दो विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। आवेश खान की बात करें तो दो विकेट निकाले थे, फिर जीरो विकेट निकाले, फिर एक विकेट निकाले, फिर जीरो विकेट और आखिरी मैच में यह एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। रवि बिश्नोई की बात करें तो लगातार तीन मैच में दो दो विकेट निकाले थे और फिर उसके बाद लगातार दो मैच में यह एक एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। बेंच प्लेयर की बात करें तो ईशान किशन है, के एल राहुल है, श्रेयस अय्यर है, हार्दिक पांड्या है, रविंद्र जडेजा है, रविचंद्र अश्विन है, हर्षल पटेल है और कुलदीप यादव है। वेस्ट इंडीज़ टीम की बात करें तो लगातार दो लॉस, फिर विन, फिर लॉस और आखिरी में विन करके आए हैं टीम। बी किंग की बात करें तो आठ बॉल पर तेरह रन की पारी खेले थे, बीस बॉल पर बीस रन की पारी खेले, बावन बॉल पर अड़सठ रन की पारी खेले थे, बत्तीस बॉल पर बयालीस रन की पारी खेले और आखिरी में पाँच बॉल पर जीरो रन की पारी खेले थे। काइल मेयर्स की बात करें सोलह बॉल पर चौदह रन की पारी खेले, पचास बॉल पर तिहत्तर रन की पारी खेले थे, चौदह बॉल पर आठ रन की पारी खेले, फिर छः बॉल पर पंद्रह रन की पारी खेले थे और आखिरी में एक बॉल पर जीरो रन की पारी खेले थे। निकोलस पूरन की बात करें, यह विकेट कीपर है, साथ ही टीम का कैप्टन भी है, जो आठ बॉल पर चौबीस रन की पारी खेले थे, तेईस बॉल पर बाईस रन की पारी खेले, ग्यारह बॉल पर चौदह रन की पारी खेले थे, पंद्रह बॉल पर अट्ठारह रन की पारी खेले, और आखिरी में बत्तीस बॉल पर बयालीस रन की पारी खेले थे। सिमरन हेटमायर की बात करें उन्नीस बॉल पर उन्नीस रन की पारी खेले थे, बारह बॉल पर बीस रन की पारी खेले, दस बॉल पर छः रन की पारी खेले थे, सत्रह बॉल पर चौदह रन की पारी खेले और आखिरी में बारह बॉल पर ग्यारह रन की पारी खेले थे। डेवन थॉमस की बात करें तो विकेट कीपर है जो चार बॉल पर एक रन की पारी खेले थे, जीरो बॉल पर जीरो रन नॉट आउट की पारी खेले थे, उन्नीस बॉल पर इकतीस रन की पारी खेले थे और आखिरी दो मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। आर पॉवेल की बात करें तो सोलह बॉल पर चौबीस रन की पारी खेले थे, चौदह बॉल पर तेईस रन की पारी खेले, आठ बॉल पर पाँच रन की पारी खेले थे, फिर सत्रह बॉल पर चौदह रन की पारी खेले और आखिरी में दस बॉल पर तेरह रन की पारी खेले थे। जेसन होल्डर की बात करें तो नौ बॉल पर तेरह रन की पारी खेले, एक बॉल पर एक रन नॉट आउट की पारी खेले थे, चार बॉल पर जीरो रन की पारी खेले, फिर बारह बॉल पर नौ रन नॉट आउट की पारी खेले थे और आखिरी में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। पहला मैच में यह एक विकेट लेस रहे थे, फिर एक विकेट निकाले, फिर दो विकेट निकाले और आखिरी दो मैच में यह विकेट लेस रहे थे। डोमिनिक ड्रेक की बात करें तो पहला मैच में विकेट लेस रहे थे, फिर एक विकेट निकाले, फिर दो विकेट निकाले, फिर विकेट लेस रहे थे और आखिरी मैच में यह दो विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। अकील हुसैन की बात करें तो 10 बॉल पर तीन रन की पारी खेले थे, 15 बॉल पर ग्यारह रन की पारी खेले, चार बॉल पर छः रन की पारी खेले थे और आखिरी में बत्तीस बॉल पर बत्तीस रन नॉट आउट की पारी खेले थे। लगातार यह पाँच मैच में एक एक विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। अल्जारी जोसेफ की बात करें तो दो विकेट निकाले थे, फिर जीरो विकेट, फिर एक विकेट, उसके बाद लगातार दो मैच में दो दो विकेट निकाले थे अपनी टीम के लिए। ओबेड एमसी क्वाक की बात करें तो दो विकेट, जीरो विकेट, छः विकेट, एक विकेट और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। बेंच प्लेयर की बात करें साई होप है, अस ब्रुक्स है, आर सेफर्ड है, ओडियन स्मिथ है, कीमो पॉल है, जी मोटी है, जेसिल है और एच वाल्स है। फाइनल टीम की अपडेट आपको टेलीग्राम की चैनल पर मिलेगा। Toss and playing eleven batting order के लिए टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक और सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्लेयर की बात करें तो विकेट कीपर से निकोलस पूरन को रखे हैं और ऋषभ पंत को रखे हैं। बैट्समैन से रोहित शर्मा को रखे हैं, सूर्य कुमार यादव को रखे हैं, काइल मेयर्स को रखे हैं और बी किंग को रखे हैं। ऑलराउंडर से जेसन होल्डर को रखे हैं, दीपक हुड्डा को रखे हैं। बॉलिंग से ओबेड अमसी क्वाई को रखे हैं, अकील हुसैन को रखे हैं, अर्शदीप सिंह को रखे हैं। कैप्टन की बात करें तो कैप्टन सूर्य कुमार यादव है और वाइस कैप्टन रोहित शर्मा है। टीम प्रीव्यू की बात करें तो कैप्टन सूर्य कुमार यादव है और वाइस कैप्टन रोहित शर्मा है। ये फाइनल टीम नहीं है दोस्तों, फाइनल टीम आफ्टर टॉस के बाद दिया जाएगा टेलीग्राम चैनल पर। अगर अभी तक टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया तो जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है।